Welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे operant conditioning के बारे में। एक इंटरेस्टिंग सा इजी सा कंसेप्ट है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी video. Operant conditioning is actually a type of learning where behaviors are shaped by the consequences they produce. Actually operant conditioning वो होती है जिसमें आपके एक behavior शेप अप हुआ और वो किस वजह से, क्योंकि आपके लिए बेसिकली कुछ कंसिक्वेंसेस थे, कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जिसकी वजह से आपका एक behavior जो है वो बन गया, ठीक है। अब उस आप उस behavior को अडॉप्ट करना चाहते थे या नहीं करना चाहते थे, इधर you are liking और डिसलाइकिंग, आपका बस वो behavior जो है वो एक शेप हो गया, लेकिन उसके पीछे कुछ बाकायदा कंसिक्वेंसेस होते हैं जिसकी वजह से आपका ये behavior शेप हुआ। एंड सेकंड थिंग कि आप जो है आपके इस behavior के पीछे कोई रिवॉर्ड भी हो सकता है या punishment भी हो सकती है। हो सकता है आपको कोई चीज़ जो है वो बहुत फोर्सफुली करवाई जा रही हो या आपको अप्रिशिएट करके आपको से वो चीज़ जो है वो करवाई जा रही हो। अब यहाँ पे हमारे पास तीन एग्जांपल्स हैं। एक तो है जी positive reinforcement, then negative reinforcement, तो चलिए ये देखते हैं, और punishment एट the end. अब पॉजिटिव reinforcement क्या होगी? फॉर एग्जांपल कि एक बच्चा जो है वो अपना, उसके पेरेंट्स उसको कहते हैं कि आपने अपने रूम को हमेशा नीट एंड क्लीन रखना है, और वो बच्चा जो है वो हमेशा से जब भी अपना रूम क्लीन करता है तो उसके पेरेंट्स हमेशा उसको अप्रिशिएट करते हैं, उसको आ, मतलब प्रेज करते हैं कि you did a very good job. तो जिसकी वजह से उस बच्चे का ये behavior बन गया है कि I have to do it, why, because my parents will appreciate for this, ठीक है। अब वो बच्चा जो है वो हमेशा वही काम करेगा और अपने रूम को क्लीन करेगा क्योंकि उसे पता है कि मुझे इसकी इन रिटर्न जब मैं ये काम करूँगा तो मुझे इसका रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है, जिसकी वजह से उसका जो behavior है वो मोर स्ट्रेंथन हो जाएगा। तो ये बेसिकली पॉजिटिव reinforcement होती है। नेगेटिव reinforcement क्या होती है कि यानी कि एक फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट है, उसको अपना काम करना, होमवर्क करना बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन वो जस्ट इसलिए होमवर्क कर रहा है क्योंकि उसे पता है कि इन रिटर्न अगर मैंने होमवर्क ना किया मुझे टीचर से या पेरेंट्स से डांट पड़ेगी और बहुत बैड कंसिक्वेंसेस मुझे फेस करना पड़ेंगे, तो इसलिए उसको बाय फोर्सफुली वो काम करना पड़ रहा है। और बेशक वो कर रहे हैं जैसे भी कर रहा है, वो उसको पता है कि मुझे बैड कंसिक्वेंसेस मिल रहे हैं इसलिए वो कर रहा है। तो it means that this is negative reinforcement. Punishment की देखें, फॉर एग्जांपल एक dog है, वो अपने नेबर्स की कैट पे काफ़ी ज़्यादा बार्किंग करता है। अब उसने क्या किया, dog का जो ऑनर था उसने उसको स्कोल्ड करने के लिए या उसको punishment के तौर पर उसके ऊपर पानी गिराना शुरू कर दिया। जब भी वो बार्किंग करता था उसने उसके ऊपर पानी गिरा दिया। अब dog को पता है कि अगर मैंने बार्किंग की तो मेरे ऊपर पानी गिरा दिया जाएगा, इसलिए that's why the dog stopped barking, ठीक है। तो अब वो जो है क्योंकि उसने लर्न कर ली ना ये चीज़ कि अगर मैं ये कंटिन्यूसली ये चीज़ करूँगा तो मुझे इसके ये कंसिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे, तो इसकी वजह से ये एक्चुअली punishment होती है जिसकी वजह से आपकी reinforcement हो सकते हैं। अब ये एक बहुत मज़े का इंटरेस्टिंग सा कंसेप्ट था। इससे रिगार्डिंग आपको कोई क्वेश्चन है, कुछ भी शेयर करना चाहते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू.